महाभारत कथा एकलव्य की गुरुभक्ति एकलव्य महाभारत का एक पातर है वह हिरन्य धनु नामक निशात का पुत्र था एक लव्य को अप्रतिम लगन के साथ स्वयन सीखी गई धनुरुविद्या और गुरुभक्ती के लिए जाना जाता है पिता की मृत्यू के बाद वह श्रिंग बेर राज्य का शासक बना अमात्य परिशत की मंत्रणा से उसने न केवल अपने राज्य का संचालन करता है बल्कि निशाद भीलों की एक सशक्त सेना और नौसेना गठित करके अपने राज्य की सीमाओं का विस्तार किया महा भारत में वर्नित कथा के अनुसार एकलव्य धनुर्विद्या सीखने के उदेश से द्रोणाचार्य के आश्रम में आया किंतु निशाद पुत्र होने के कारण द्रोणाचार्य ने उसे अपना शिश्य बनाना स्वीकार नहीं किया निराश होकर एकलव्य वन में चला गया। उसने द्रोणाचार्य की एक मूर्ती बनाई और उस मूर्ती को गुरु मान कर धनुर्विद्या का अभ्यास करने लगा। एकाग्रचित से साधना करते हुए अलपकाल में ही वह धनुर्विद्या में अत्यंत निपुर हो गया। एक दिन पांडव तथा कौरव राजकुमार गुरु द्रोण के साथ आखिट के लिए उसी वन में गये जहां पर एकलव्य आश्रम बनाकर धनुर्विद्या का अभ्यास कर रहा था। राजकुमारों का कुत्ता भटक कर एकलव्य के आश्रम में जा पहुँचा। एकलव्य को देख कर वहां भौकने लगा। कुत्ते के भौकने से एकलव्य की साधना में बाधा पड़ रही थी आथा उसने अपने बानों से कुत्ते का मुह बंद कर दिया। एकलव्य ने इस कौशल से बान चलाए थे कि कुत्ते को किसी प्रकार की चोट नहीं लगी। कुत्ते के लोटने पर कौरफ, पांडव कथा स्वयन द्रोणाचार्य यह धनुरकोशल देखकर दं रह गए और बाध चलाने वाले की खोच करते हुए एकलव्य के पास पहुँचे। उन्हें यह जानकर और भी आश्चर्य हुआ कि द्रोणाचार्य को मानस गुरु मानकर एकलव्य ने स्वयन भी अभ्यास से यह विद्या प्राप्त की है। कथा के अनुसार एकलव्य ने गुरुदक्षना के रूप में अपना अंगुठा काट कर द्रोणाचार्य को दे दिया था। इसका एक सांकेतिक अर्थ यह भी हो सकता है कि एकलव्य को अतिमेधावी जानकर द्रोणाचार्य ने उसे बिना अंगुठे के धनुष चलाने की विशेश विद्या का दान दिया हो। कहते हैं कि अंगुठा कट जाने के बाद एकलव्य ने तरजनी और मध्यमा अंगुली का प्रेयोग कर तीर चलाने लगा। यहीं से तीरंदाजी करने के आधुने तरीके का जन्व हुआ। नेहसन में यह बहतर तरीका है और आजकल तीरंदाजी इसी तरह से होती है। वर्तमान काल में कोई भी व्यक्ति उस तरह से तीरंदाजी नहीं करता जैसा कि अर्जुन करता था। अष्मान।